जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं मीतू अपने channel be perfect with MEETU SHUBHAAYU में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सो, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ और ईश्वर से आप सबकी खुशहाली की कामना करती हूँ। सो, दोस्तों, आज इस VIDEO में मैं आप इसे मन की बात कह सकते हैं, LifeLearning कह सकते हैं, क्योंकि मैंने इसे एक्सेप्ट किया है, मैं ऐसे ही करती हूँ और मैं आपको एक जस्ट एक रिक्वेस्ट कर सकती हूँ कि आप भी ये करेंगे तो देखिए आपके जो टर्म्स हैं या आप किसी को मतलब दुख के समय में भी खुशी दे सकते हैं, वो कैसे, वो मैं आगे आपको बताऊंगी। तो आइए दोस्तों VIDEO को स्टार्ट करते हैं। सो, दोस्तों आज मैं बात करूंगी, कहते हैं ना कि सब बड़े लोग कहते हैं घर में ही, मेरा ऐसा मानना है और मैं हूँ भी ऐसी, जो लोग ये VIDEO देख रहे हो, जो मुझे पर्सनली जानते हैं, उन्हें पता है मैं ऐसी ही हूँ। मैं ये कि नहीं कि VIDEO के कंटेंट के लिए मैं आपको ऐसे जैसा कहते हैं ना प्रवचन देने बैठ गई हूँ, नहीं, मैं ऐसी हूँ तभी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। विश्वास मानिए, इस चीज़ को अगर आपने एक्सेप्ट कर लिया तो मतलब आपके इतने सारे फ्रेंड्स बनेंगे और आप है ना किसी के दुख को समझ पाएंगे, उसके दुख को हल्का कर पाएंगे और उसके ज़्यादा क्लोज आ पाएंगे। तो मेरा आज का टॉपिक है दोस्तों, सुख के साथी चाहे मत बनिए लेकिन दुख के साथी हमेशा बनिए। कहने का मतलब है किसी के शादी ब्याह होता है, फंक्शन होता है, आपकी कोई मजबूरी, आप नहीं पहुंच पा रहे, कोई बात नहीं, चलेगा। लेकिन किसी के यहाँ कोई दुख होता है, कोई बीमार है, कोई हॉस्पिटलाइज्ड है, भगवान ना करे किसी के यहाँ कोई डेथ हो गई है या कोई और प्रॉब्लम हो गई, तो उसमें आपका जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जाने से मैं मान लीजिए सपोज मेरे बगल में पड़ोस में कुछ हुआ है, मैं वहाँ चली गई, मेरे जाने से कुछ नहीं होगा, लेकिन क्या होता है जिसके यहाँ जो प्रॉब्लम होती है, जो दुख से गुजर रहा होता है, उस इंसान को ये फील होता है कि मेरा साथ देने वाला कोई है, मेरे साथ कोई खड़ा हुआ है, मेरे सर पे किसी का हाथ है, मेरे साथ किसी का सपोर्ट है। और एक बात आप और नोट करिएगा, सुख में एक बार कुछ लोग कम हो तो आदमी बाद में सोचता है, लेकिन दुख में आदमी उस समय ही नोटिस करता है कि आज मैं दुखी हूँ तो मेरे दुख में कौन कौन शामिल होने आया है, कौन कौन मुझे सिंपैथी देने आया है, कौन कौन मेरे दुख से वाकई में दुखी है जो मेरा दुख को बांटने के लिए आया है। ये आप हमेशा नोट करिएगा कि दुख में ज़रूर मतलब ये मतलब देखा जाता है कि कौन आया कौन नहीं आया। और बाद में होता ना इंसान है ना बहुत ज़्यादा जिसके यहाँ प्रॉब्लम होती है वो कहता है अरे शादी में तो सब आ जाते हैं, फंक्शनों में तो सब आ जाते हैं, आज इतनी बड़ी बात हो गई, इतना बड़ा हादसा हो गया, कोई आया ही नहीं उनके यहाँ से। तो ये गलत है। चाहे आप बड़े फंक्शनों में खुशी के मौके पे एक बार को इग्नोर कर दो या किसी प्रॉब्लम की वजह से ना जा पाओ, लेकिन किसी के दुख में ज़रूर उसके साथी बनो। किसी के जाने से कुछ नहीं होता, सिर्फ सामने वाले को तसल्ली मिलती है, हाँ मेरे साथ कोई है, मुझे कोई पूछने वाला है, या मुझे आज कोई देखने आया है, या मेरा कोई दुख बांटने आया। अब बात रही, मैंने कुछ लोग ऐसे भी देखे हैं किसी का कुछ प्रॉब्लम होती है, वो कहते हैं अरे हम तो खुद ही दुखी हैं, हम तो खुद ही बीमार हैं, हम कैसे जाएं।
ये चीजें सिर्फ अपनी विल पावर के ऊपर होती है। अगर आपको जो काम करना है कोई आपको नहीं रोक सकता। अगर आप उस चीज को ऐसे इमेजिन करोगे ना कि सामने वाले का दुख मेरे से ज्यादा बड़ा है, अपने दुख को उस समय मत देखिए। अगर आपका दुख बेरेबल है, छोटा है, सामने वाले के दुख से आप अपने दुख को कंपेयर करोगे तो आपको खुद आएगा कि नहीं मैं तो दुखी हूँ लेकिन सामने वाला मुझसे जरा दुखी है, तो इसमें प्रायोरिटी है कि मैं उससे मिलकर आऊँ या उसको सपोर्ट देकर आऊँ या मुझे जाना चाहिए। और एक बात और बताऊँ आपको, ये बीमारी हमारी आधे से ज़्यादा ना हमारे दिमाग से होती है। जितना ज़्यादा हम अपने आप को ना वीक और दिमाग बीमार फील करते हैं, उतनी ज़्यादा बीमारी हम पे हावी होती है। तो अपनी प्रॉब्लम को थोड़ा सा साइड रख के थोड़ा टाइम के लिए, थोड़ा टाइम निकाल के टाइमली आपको किसी के दुख में ज़रूर शामिल होना चाहिए, किसी अपने के में, उसे बिल्कुल भी ना इग्नोर करें। हाँ, अगर कोई बहुत बड़ा रीज़न है या आप सामने वाले से ज़्यादा प्रॉब्लम में है, ज़्यादा दुख में है, आप उस समय नहीं जा रहे तो बात अलग है। लेकिन सुख में आप एक बार ना जाएं, लेकिन दुख में हमेशा जाएं। इससे कहते हैं ना कि सामने वाले का मन थोड़ा हल्का होता है, थोड़ा सा किसी के जाने से कोई कुछ नहीं होता ना कोई कुछ कर लेता है, लेकिन दुख हल्का होता है, थोड़ा सा उसे तसल्ली होती है कि हाँ मेरा कोई है या मुझे कोई देखने वाला है। तो यही छोटा सा आज एक LifeLearning कह सकते हैं मैसेज मैं आप तक पहुंचाना चाह रही थी दोस्तों कि किसी के सुख में चाहे एक बार आप मत जाओ, लेकिन दुख में हमेशा जाओ और टाइमली जाओ और कोशिश करो जितना आप सपोर्ट कर सकते हो तन मन धन से आप सपोर्ट करो। विश्वास मानिए, मतलब भगवान भी आपके ना आपको उस समय देख रहा होगा। मतलब कुछ चीजें ऐसी होती है ना जैसे हम कहते हैं कि हम चाह रहे होते हैं लेकिन हमें नहीं मिल रही होती है, या ऐसा मेरा मानना है। जब हम किसी के लिए कुछ अच्छा करते हैं तो सामने वाले दुखी, स्पेशली दुख के समय में जब हम किसी को सपोर्ट करते हैं, जो उसके मन से दुआ निकलती है ना, वो इतनी पॉजिटिवली हमारे को लगती है कि जो हमारी विशेष है ना वो धीरे धीरे पूरी होना शुरू हो जाती हैं। क्योंकि भगवान भी देखते हैं हमने अपना स्वार्थ छोड़ के, अपना दुख छोड़ के सामने वाले के दुख में शामिल हुए, उसको सपोर्ट करा जितना हम कर सकते थे। जरूरी नहीं है पैसे से सपोर्ट करो, आप फिजिकली सपोर्ट कर सकते हो, आप अपना सिंपैथी दे सकते हो, इमोशन से आप, आप सपोर्ट कर सकते हो, किसी भी तरह से, जिस चीज से भी सामने वाले को तसल्ली मिले या जिस चीज के आप लायक हो। तो उससे क्या होता है, जो दुआ निकलती है ना सामने वालों के, के मुंह से, दुखी आदमी के से, तो कहते हैं जब दुखी आदमी किसी को दुआ देता है ना तो उस, वो दुआ हंड्रेड परसेंट लगती है। और ये मेरा मानना है और मेरी आजमाई हुई बात है। तो बस यही है कि किसी के सुख के साथ ही ना बनिए, लेकिन किसी के दुख में इग्नोर मत करिए। कोशिश करिए दुख के समय में ज़रूर मतलब अपनी प्रेजेंस दीजिए और जितना आप सपोर्ट कर सकते हैं सामने वाले को सपोर्ट करिए। तो यही थी दोस्तों मेरी एक आज छोटी सी VIDEO. आई होप आपको मेरा ये जो मैसेज है अच्छा लगा होगा और आप इसे ज़रूर अपना के देखिएगा। देखिएगा आपको भी कितना सुकून मिलेगा कि आपने भी किसी की हेल्प करी। एक होता है किसी के सुख में जाके खा पी के आ जाना, और एक होता है किसी के दुख में किसी को सपोर्ट करके आना, किसी के लिए टाइम निकालना, उसकी हेल्प करना। उसमें जो सुकून मिलता है ना वो एकदम कहते हैं ना अंदर इंटरनली आपको बहुत स्ट्रांग बनाता है। तो यही था दोस्तों मेरा आज एक छोटा सा मैसेज। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो VIDEO लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट्स करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा ताकि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली आपको मिलती रहे। सो दोस्तों फिर मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई VIDEO में, तब तक के लिए राधे राधे।